स्वागत है मित्रों। इस ट्यूटोरियल में हम लिखे गए अक्षरों को कैसे सुशोभित किया जाए उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। लिखे गए अक्षर या फिर टेक्स्ट सुशोभित करने की प्रक्रिया को फॉर्मेटिंग कहते हैं। तो आइए यहाँ पर जो एग्जाम्पल टेक्स्ट लिखा हुआ है उसे फॉर्मेट करना शुरू करते हैं। उससे पहले मैं यह टेक्स्ट पढ़कर सुना रहा हूँ। This is example sentence I love my country. अब सबसे पहले इसे फॉर्मेट करने के लिए हमें जो हिस्सा हम फॉर्मेट करना चाहते हैं, यानी कि सुशोभित करना चाहते हैं, उसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के लिए आप सबसे पहले उसके अंत तक जाएं और अपने माउस की मदद से क्लिक करें। क्लिक छोड़े बिना उसे ड्रैग करें और आप पाएंगे कि आपने इस टेक्स्ट का यह हिस्सा सिलेक्ट कर लिया है। अब जब आप इसे सिलेक्ट कर चुके हैं, अपने होम टैब में फॉन्ट ग्रुप में जाएं, जहां पर इस हिस्से को फॉर्मेट करने के लिए ऑप्शंस दिए गए हैं। सबसे पहले फॉन्ट ऑप्शन। चुने हुए हिस्से के फॉन्ट्स को बदलने के लिए आप यहां से अपने मनपसंदीदा फॉन्ट्स सिलेक्ट कर सकते हैं। इसे जैसे ही आप नीचे ड्रैग करेंगे, आप अपने Computer में इंस्टॉल्ड फॉन्ट्स का एक लिस्ट पाएंगे। इनमें से जो भी अनुकूल हो वह फॉन्ट सिलेक्ट करें। जब आप उस फॉन्ट पर अपना माउस ले जाएंगे तब आप पाएंगे कि जो हिस्सा आपने सिलेक्ट किया हुआ था वह आपके माउस के हिसाब से चेंज हो रहा है। यह दर्शाता है कि जो फॉन्ट आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उस फॉन्ट में आपने सिलेक्ट किया हुआ हिस्सा कैसा दिखेगा। हम यहाँ से ताहोमा सिलेक्ट कर रहे हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा चुना गया हिस्सा अपने फॉन्ट्स के हिसाब से बदल चुका है।